नमस्कार दोस्तों, मैं RSD. आज का मेरा विषय है बिहार में वन्य जीव अभ्यारण्य। ठीक है, तो बिहार में जो वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में हम आपको बताने वाले हैं उसमें सबसे महत्वपूर्ण ये है कि बिहार के वन्य जीव अभ्यारण्य किस जिले में है, ये तो ठीक है, लेकिन ये अभ्यारण्य किस नदी बेसिन में बिहार में पड़ते हैं ये भी ध्यान रखना है। तो आज का जो क्लास है बिहार का वन्य जीव अभ्यारण्य का तुलनात्मक अध्ययन करेंगे नदी बेसिन के साथ, है ना। ये इसमें बहुत यूनिक है, नदी बेसिन के साथ। और क्यों नदी बेसिन के साथ हम आपको बिहार का वन्य जीव अभ्यारण्य पढ़ाने जा रहे हैं ये आपको इस लेक्चर के दरमियान पता चलेगा। अब हम समझने का प्रयास करते हैं कि ये वन्य जीव अभ्यारण्य का मतलब क्या होता है। तो एक तो अभ्यारण्य का मतलब ही होता है अभय अरण्य। अभय का मतलब निडर, बिना डरे, अभय। और अरण्य का मतलब होता है वन, जंगल। तो जंगल में जब जीव, पशु, पक्षी, है ना, निर्भय होकर, है ना, अपना नेचुरल जीवन जी रहे होते हैं, या फिर उनको निर्भय तरीके से उन्हें प्रोटेक्ट किया जाता है, ठीक है, जिसमें वो स्वतंत्र रूप से, है ना, अपने भोजन का तलाश कर सकते हैं, शिकार कर सकते हैं, या फिर जो हिंसक जानवर हैं वो शिकार कर सकते हैं, एकदम प्रोटेक्टेड तरीके से प्रोटेक्टेड होते हैं और पूरा उनका एरिया प्रोटेक्ट होता है। और साथ ही दो किलोमीटर के रेंज में किसी प्रकार का कोई डिस्टर्बेंस उनका नहीं होना चाहिए, है ना। इस तरीके से वन्य जीव अभ्यारण्य को प्रोटेक्ट किया जाता है। तो बिहार में ऐसे वन्य जीव अभ्यारण्य जो हैं वो तेरह हैं, थर्टीन। तेरह में से एक जो वन्य जीव अभ्यारण्य है वो राष्ट्रीय उद्यान है, जिसे वाल्मीकि नगर राष्ट्रीय उद्यान, है ना। ये बिहार में एक ही राष्ट्रीय उद्यान है। वैसे तो wildlife_sanctuary of bihar में तेरह हैं, लेकिन तेरह में से एक जो है वो राष्ट्रीय उद्यान भी है जो वाल्मीकि नगर में। तो इन तेरहों का क्या पोजीशन है बिहार के अंदर, है ना, ये हम इस मैप के द्वारा समझेंगे। यानी कि वन्य जीव अभ्यारण्य का जिलावार हम लोग मैपिंग करेंगे, उसके बाद इसको नदी बेसिन में समझेंगे। लेकिन उससे पहले भारत के अंदर बिहार का पोजीशन पहले हम देख लेते हैं। उसके बाद एक तो बिहार की स्थिति जो आप देख रहे हैं, जो बिहार की जो स्थिति है वो ये है। ये पूरा भारत आपके सामने है और भारत में बिहार का पोजीशन अगर आप देखें तो पूरा ठेठ पूर्वांचल में है। ठेठ पूर्वांचल, पूर्वांचल का एक पूर्वांचल का एक पार्ट है बिहार, जो ठेठ बिहार में पड़ता है। पूर्वी यूपी भी पूर्वांचल का ही पार्ट है। तो बिहार की पोजीशन को देखेंगे, भारत में पूर्वांचल पार्ट में पड़ रहा है। आप, आप बिहार का एक पॉलिटिकल मैपिंग भी प्रैक्टिस कर लीजिएगा ताकि आपको ये पता रहे कि कौन सा जिला किस क्षेत्र में है। ठीक है, केवल ये अभ्यारण्य को ही समझने के लिए जरूरी नहीं है, ये बाकी भी चीज़ों को समझने के लिए ज़रूरी हो जाता है कि एक पॉलिटिकल समझ हो, पॉलिटिकल के बाद एक फिजिकल समझ भी बिहार के मैप का आपका होना चाहिए। लेकिन आज का ये मेरा विषय चूँकि बिहार के वन्य जीव अभ्यारण्य है, इस कारण हम उसी पे सेंट्रलाइज होंगे, ठीक। तो समझने का प्रयास करते हैं वन्य जीव अभ्यारण्य का। तेरहवां वन्य जीव अभ्यारण्य, जिसमें से एक राष्ट्रीय उद्यान है, जिसमें से अगर आप देखें तो तेरह में से तो तीन जो है वो पश्चिमी चंपारण में ही है। एक तो आपका वाल्मीकि नगर जो राष्ट्रीय उद्यान है वो, दूसरा आपका अगर देखें तो वाल्मीकि wildlife_Sanctuary है, और तीसरा अगर आप देखें तो उदयपुर wildlife_Sanctuary है। उदयपुर, ये उदयपुर wildlife_Sanctuary है। तो वाल्मीकि नगर राष्ट्रीय उद्यान, वाल्मीकि नगर जो wildlife_Sanctuary है और उदयपुर wildlife_Sanctuary, ये तीनों के तीनों आपके पश्चिमी चंपारण में है। और पश्चिमी चंपारण में तीन wildlife_Sanctuary में से एक जो है वाल्मीकि नगर wildlife_Sanctuary है, ठीक है, जो वेस्ट बंगाल, जो बंगाल टाइगर के लिए प्रोटेक्टेड एरिया है। हालांकि बाघ के अलावा भी कई अन्य पशुओं का भी संरक्षण ये करता है। तो तीन, तेरह में से तीन तो पश्चिमी चंपारण में, बाकी बच गए दस। तो दस में से अगर बरेला की बात करें, बरेला जो wildlife_Sanctuary है, जो पक्षी अभ्यारण्य के लिए जाना जाता है, वो वैशाली में पड़ता है, वैशाली। अब आपको मैं बता दूं कि सवाल ऐसे भी आते हैं, जैसे मान लीजिए आपसे पूछ दे कि उदयपुर wildlife_Sanctuary कहाँ है, ठीक है, तो आमतौर पे आप उत्तर ले लेंगे पश्चिमी चंपारण। हालांकि उदयपुर नाम से अगर पूछ दे तो थोड़ा कंफ्यूज भी कई स्टूडेंट कर जाएंगे, कहीं राजस्थान तो नहीं होगा, ऐसा कहीं आ जा आ, आ सकता है, कंफ्यूजन हो सकता है कंफ्यूजन। लेकिन आपको थोड़ा बढ़िया से इस पर प्रैक्टिस कर लेंगे तो इस तरह के आपके कोई कन्फ्यूजन्स नहीं रहेंगे। तो निश्चित रूप से आपको वाल्मीकि नगर या उदयपुर या वाल्मीकि नगर wildlife_Sanctuary, ये जिलावार तो पूछा जा सकता है कि किस जिले में है, लेकिन इसके अलावा ये भी पूछा जा सकता है कि जो आपका उदयपुर wildlife_Sanctuary है किस नदी बेसिन में है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि जो बरेला wildlife_Sanctuary है वो किस नदी बेसिन में है। तो चूंकि इन सब का हम नदी बेसिन के साथ भी तुलनात्मक अध्ययन करेंगे, इस कारण वहाँ पे हम देख लेंगे, लेकिन अभी हम जिलेवार समझने का प्रयास करते हैं और इस पे आपका एक प्रैक्टिस होना चाहिए, है ना। और उसके बाद इस तरह के मैपिंग करने के बाद आपको नदी बेसिन के साथ तुलनात्मक मैपिंग अगर कर लेंगे तो wildlife_Sanctuary की जो समस्या है बिहार के अंदर, जो आपको याद नहीं रहता है, वो परमानेंटली इसका सॉल्यूशन हो जाएगा, कभी दिक्कत नहीं होगी। बिहार से अभी तक क्वेश्चन ऐसे ही पूछे गए हैं कि कौन सी wildlife_sanctuary किस जिले में बिहार में पड़ता है, ऐसा प्रश्न पूछा गया है, है ना। ऐसा प्रश्न अभी तक नहीं देखने को मिला है कि कौन सा wildlife_sanctuary किस नदी बेसिन में पड़ता है, ठीक है। मान लीजिए भीम बांध पूछ दिया कि किस जिले में पड़ता है, तो चलिए मुंगेर आप उत्तर ले लेंगे। मान लीजिए कि अगर आपको वाल्मीकि नगर wildlife_sanctuary पूछ दिया, उदयपुर पूछ दिया, तो आप जिला ले लीजिएगा। लेकिन जब इसका नदी बेसिन पूछता है तो थोड़ी सी कंफ्यूजन आ सकती है। इस कारण से नदी बेसिन के साथ आपको इसका अध्ययन जरूरी है। और नदी बेसिन के साथ इसलिए मेरे दिमाग में ये बात आया क्योंकि 2020 में यूपीएससी ने इस तरह का एक क्वेश्चन पूछा है। आमतौर पे wildlife_sanctuary किस राज्य में है या किस ज़िले में है, बिहार से अगर है तो किस ज़िले में है, यूपीएससी में है तो किस राज्य में है पूछा जाता है, है ना, या फिर कौन सा सेंचुरी किस जानवर को प्रोटेक्ट करता है। तो तो यहाँ पे 2020 में जो प्रश्न का मैंने रूप देखा उसमें यूपीएससी में आईएएस के पीटी के हम एग्जाम की बात कर रहे हैं 2020 की, उसमें पूछा मिलान करने वाला पूछा था। उसमें पूछा क्या था कि वायनाड, नागरहोल, सत्यमंगलम, ये जो wildlife_sanctuary है वो किस नदी बेसिन में है, ऐसे पूछा नहीं था, मिलाना था नदी बेसिन, ठीक है। अब ये तीनों के तीनों मान लीजिए केरला के अंदर है, ठीक है, केरला में है। तो मान लीजिए कि राहुल गांधी वायनाड गए, वायनाड से चुनाव जीते, चुनाव जीत के वो लोकसभा के मेंबर हैं, तो हमको ये बताइए कि वायनाड तो सब जानता है कि केरला में है, लेकिन वायनाड है ना, वायनाड कावेरी नदी बेसिन में है, ये आमतौर पे ध्यान नहीं जाता है। ये प्रैक्टिकल बात मैं आपको, मैं एक व्यावहारिक बात बता रहा हूँ, ठीक है। लेकिन वहां प्रश्न पूछा गया कि हमको ये बताइए कि मैंने ये आपको बताना था कि वायनाड जो है किस नदी बेसिन में है, सत्यमंगलम किस नदी बेसिन में है, नागरहोल किस नदी बेसिन में है। तो नदी बेसिन पूछ देगा तो आमतौर पे एक सामान्य स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन हो सकता है। इस कारण से वहां से मेरा दिमाग क्लिक हुआ कि बिहार में भी जो अभ्यारण्य पूछा जाता है, निश्चित रूप से हम जिलावार तो ध्यान में रखते हैं, और कहीं अगर बीपीएससी के ऐसे क्वेश्चंस पे ध्यान गया, इस पैटर्न पे ध्यान गया, अगर कहीं पूछ दिया कि जो आपका बरेला जो wildlife_sanctuary है ये किस नदी बेसिन में पड़ता है, तो उस समय स्टूडेंट्स का दिमाग कहाँ होगा, नहीं फिर में पड़ जाएंगे, अरे कहाँ से ये सब प्रश्न तो हम देखे ही नहीं थे, सुने ही नहीं थे, कैसे पूछ दिया। तो इसलिए करना क्या है, पूछेगा क्या वो तो एग्जाम की बात है, जब जाएंगे बैठेंगे एग्जाम तब की बात है, लेकिन आपका अध्ययन एक वैज्ञानिक तरीके से होना चाहिए, ठीक है। तो वैशाली में आपका पड़ता है बरेला wildlife_sanctuary। भीम बांध जो है, भीम बांध जो wildlife_sanctuary है वो पड़ता है आपका मुंगेर के अंदर, और ये रहा आपका भीम बांध wildlife sanctuary. तो भीम बांध wildlife sanctuary Munger में पड़ता है, ये भी पूछा जा सकता है कि ये किस नदी बेसिन में पड़ता है। गौतम बुद्धा जो wildlife sanctuary है, नाम से ही पता चलता है कि गौतम बुद्धा है तो गया में ही होगा, ठीक है। तो आपका जो गौतम बुद्धा wildlife sanctuary है गया में इस पोजीशन पे है, ठीक। उसके बाद आपका जो कांवर झील wildlife sanctuary है, कांवर झील पिछले साल चर्चा में भी काफ़ी रहा था, वेटलैंड्स है ना, आर्द्र भूमि है ना, दूर दूर से है ना फरवरी के महीने में वहाँ पे पक्षियाँ आती हैं। तो मेरा कहना यह है कि कांवर झील ठीक है बेगूसराय के अंदर पड़ता है आपका, कांवर झील आपका बेगूसराय के अंदर पड़ता है, ये रहा बेगूसराय। तो कांवर झील बेगूसराय के अंदर, और ये चर्चा का भी विषय रहा कि कि ये पक्षियों के लिए चर्चा का विषय रहा, या या वेटलैंड्स के मामले में इसमें भारत में इसको एक स्थान मिला, ठीक है, या विश्व में इसका एक स्थान मिला है ना मानेसर के रूप में। तो अगला जो कांवर झील के अलावा पक्षी समझ जाइए wildlife sanctuary इसको, बेगूसराय वाले को, इसका भी एक नदी बेसिन है, ठीक है। चूँकि नदी बेसिन का अलग से चर्चा करना ही है कंपेरिजन, तो वहीं पे बताएंगे, ठीक है, इसके साथ। उसके बाद आप देखिए कैमूर जो wildlife sanctuary है वो इस पोजीशन पे है, ठीक है, इसका भी आपका एक नदी बेसिन होगा, ठीक है। उसके बाद आप आ जाते हैं कुशेश्वर स्थान जो wildlife sanctuary है जो इस पोजीशन पे। हालांकि इसके लिए जो पूछा जाता है कि भाई कुशेश्वर स्थान wildlife sanctuary है वो कहाँ है, तो दरभंगा, लेकिन ठीक से देखेंगे तो ये दरभंगा, समस्तीपुर और सहरसा के बॉर्डर पे पड़ता है, नहीं ये जो आपका कुशेश्वर स्थान wildlife sanctuary है वो। उसके अलावा अगर आप बात करें नगी डैम wildlife sanctuary का, या आप नकटी डैम wildlife sanctuary का, तो नगी डैम और नकटी डैम, नगी और नकटी डैम आपको दोनों wildlife sanctuary यहाँ पे है, मतलब ये पड़ेगा जगह जमुई, जमुई में है, ठीक है। तो Nagi dam, Nakti dam wildlife sanctuary ये जमुई में पड़ता है, इसका भी नदी बेसिन होगा, क्यूल नदी बेसिन में पड़ता है ये, ठीक है। उसके बाद आपका आप आ जाइए एक जो तेरहवां जो आपका जो वर्ल्ड wildlife sanctuary है वो जो विक्रमशिला गैंगेटिक डॉल्फिन के लिए है, है ना, वो इस पोजीशन में पड़ता है। आपका देख रहे हैं ये, ये दिया हुआ है, ये ये है नहीं। तो इन सभी का क्या नदी बेसिन है ये समझने का प्रयास करते हैं। ये आपका एक प्रैक्टिस होना चाहिए कि कौन सा wildlife sanctuary किस जिले में है, ठीक है। और तेरह wildlife sanctuary में से एक wildlife sanctuary जो वाल्मीकि नगर जो राष्ट्रीय पार्क है वो एक ही है, बिहार में एक ही राष्ट्रीय उद्यान है, वाल्मीकि नेशनल जो पार्क है वो।
और बाकी बारह जो हैं वो राष्ट्रीय उद्यान नहीं है, लेकिन टोटल बिहार में तेरह हैं। ठीक है, अब इसका जो है नदी बेसिन के पॉइंट ऑफ व्यू से तुलना करते हैं कि कौन सा अभ्यारण्य बिहार के किस नदी बेसिन में है। ठीक है, तो देखते हैं। तो देखिएगा कि यहां पे देखिए, अभी मैं आपको यही मैप समझा रहा था, अभी मैं आपको ये वाला मैप समझा रहा था। ठीक है, अब मैंने आपको कहा था कि जो वाल्मीकि नगर जो नेशनल पार्क है वो, या जो आपका ये उदयपुर नेशनल पार्क, ये जो wildlife sanctuary है वो, या फिर अब आपका वाल्मीकि wildlife sanctuary है वो, ठीक है, ये तीनों के तीनों पश्चिमी चंपारण में, और पश्चिमी चंपारण का पार्ट आप इसके ऊपर देख सकते हैं। तो तीनों का अगर ये आप पार्ट देखेंगे, ये तीनों जो wildlife sanctuary है या जो ये नेशनल पार्क है, तो अगर देखेंगे तो ये ये पोजीशन पड़ता है नहीं, और ये पूरा पोजीशन अगर देखेंगे तो किस बेसिन में पड़ रहा है, गंडक बेसिन में। तो अगर आपसे पूछ देता है प्रश्न कि वाल्मीकि नेशनल पार्क या फिर उदयपुर wildlife sanctuary या फिर वाल्मीकि wildlife sanctuary ये किस नदी बेसिन में पड़ता है, तो आपका उत्तर होगा गंडक बेसिन। यानी कि उदयपुर नेशनल पार्क भी पूछ दे कि कहाँ पड़ता है, किस नदी बेसिन में पड़ता है, तो आपका उत्तर होगा गंडक बेसिन। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि Udaipur national park wildlife sanctuary किस जिले में पड़ता है, तो पश्चिमी चंपारण। नदी बेसिन के साथ पूछेगा तो गंडक बेसिन। ये आपको ध्यान में रखना है, ये बड़ा यूनिक है और ये इस तरीके से मजा भी आएगा आपको मैपिंग करने में। नहीं, आप एक तो wildlife sanctuary बिहार के अंदर मैपिंग कर रहे हैं और उसके साथ नदी बेसिन के साथ, तो इंजॉय कर सकते हैं आप इसको बहुत अच्छे से। ठीक है, उसके बाद अगर हम देखें वाल्मीकि नगर के अलावा जो हम बरेला की बात कर रहे थे, बरेला जो आपका वैशाली के आसपास पड़ता है, ठीक है, तो वो भी इस पॉइंट्स पे पड़ेगा। और आप देखेंगे कि आपको ये भी गंडक बेसिन में ही पड़ेगा। जो वैशाली का जो बरेला जो wildlife sanctuary है पक्षियों के लिए जो भी जाना जाता है, तो आप देखेंगे कि वो उसका भी बेसिन गंडक बेसिन ही पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद अगर हम भीम बांध की बात करें, जो wildlife sanctuary भीम बांध जो आपका मुंगेर के अंदर है, ठीक है, ठीक से देखेंगे तो मुंगेर वाला जो wildlife sanctuary है, है ना, जो भीम बांध है वो बदुआ बेसिन में पड़ेगा, बदुआ बेसिन, ठीक है, बदुआ बेसिन में पड़ेगा। उसके बाद आप देखिएगा ये ये रहा बदुआ बेसिन, ये बदुआ बेसिन में पड़ेगा मुंगेर का जो भीम बांध है, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे गौतम बुद्धा वाइल्ड लाइफ जो सेंचुरी है वो आप देखेंगे Gautam Buddha wildlife sanctuary का पोजीशन ये है। तो अगर देखेंगे तो ये पुनपुन नदी वाला जो बेसिन है, है ना, ये पूरा पुनपुन नदी बेसिन है, यहाँ पे Gautam Buddha wildlife sanctuary आपको आएगा। तो wildlife sanctuary Gautam Buddha पूछेगा तो एक बच्चा भी बना देगा कि गया में, लेकिन कहीं ये पूछ दे कि Gautam Buddha wildlife sanctuary किस बेसिन में है तो आ, ये नहीं कर सकते कोई भी बच्चा बना देगा। उसके लिए निश्चित रूप से बेसिन पे मैपिंग होना चाहिए तभी बनेगा, अन्यथा नहीं बनेगा, ठीक है। उसके अलावा आप अगर देखें ये जो कांवर झील वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो हमने आपको कहा था कि बेगूसराय के अंदर पड़ता है, तो इसको भी देखेंगे बेगूसराय का पोजीशन इस पोजीशन में पड़ता है, तो बेगूसराय वाला भी एरिया आपको कहीं ना कहीं है ना बदुआ जो बेसिन है, चूँकि मुंगेर का ही सब डिवीजन है बेगूसराय, और दोनों के दोनों को आप ले सकते हैं बदुआ बेसिन के, बदुआ बेसिन के अंतर्गत। तो बदुआ बेसिन के अंतर्गत आपका भीम बांध भी आ सकता है और कांवर झील भी। उसके अलावा आप देखेंगे कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, तो कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का पोजीशन जो आप देख रहे हैं वो अगर देखेंगे ठीक से नदी बेसिन में तो कर्मनासा बेसिन में पड़ेगा, कर्मनासा, ठीक है। अब अगर कुशेश्वर स्थान का अगर देखेंगे, कुशेश्वर स्थान जिसको हमने देखा था कि आपका इस पोजीशन पे पड़ता है कुशेश्वर स्थान जो दरभंगा के अंदर पड़ता है, ठीक है, तो उसके लिए अगर आप देखेंगे तो निश्चित रूप से ये जो बागमती या अधवारा जो बेसिन है, बागमती अधवारा बेसिन, वहां पे उस बेसिन में पड़ेगा कुशेश्वर स्थान। पूछ देगा कि कुशेश्वर स्थान वाइल्ड लाइफ सेंचुरी किस बेसिन में पड़ता है, तो बागमती वाला आपका पोजीशन उत्तर लेना होगा, बागमती बेसिन। उसके अलावा आपको देखना है कि ये जो नगी जो डैम है, या जो हमने कहा नकटी डैम, नकटी बांध वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या नगी बांध वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, दोनों वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो हमने कहा था कि जमुई में है, और जमुई में अगर है है ना, नकटी डैम या Nagi dam wildlife sanctuary, तो जमुई का यही सब एरिया है। और यहाँ अगर आप देखें है ना, तो ज, ये जो जमुई वाला एरिया ये क्यूल बेसिन है, ठीक है, यानी कि जो जमुई में जो नकटी डैम है, जो नग्गी डैम है, ये जो Nagi dam wildlife sanctuary, Nakti dam wildlife sanctuary, ये क्यूल बेसिन में है। तो जमुई यानी क्यूल बेसिन में दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं, नग्गी और नकटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, है ना, बेसिन के अंदर, ये क्यूल बेसिन के अंदर पड़ता है, ठीक है। उसके बाद अगर आप पंत की बात करें, पंत wildlife_sanctuary जो राजगीर में है, है ना, पंत जो राजगीर का पोजीशन नालंदा में पड़ता है, यहाँ देख लीजिए, जो पंत wildlife_sanctuary राजगीर जो जिला नालंदा पड़ता है, अगर हम इसको देखेंगे, राजगीर वाले पॉइंट्स को देखेंगे जो नवादा से ऊपर पड़ता है, तो आप अगर देखेंगे तो ये कह सकते हैं कि हरोहर जो बेसिन है, हरोहर बेसिन, हरोहर बेसिन में कहीं ना कहीं ये जो राजगीर वाला जो पॉइंट है जो पड़ रहा है आपका पंत wildlife_sanctuary राजगीर के अंदर, वो किस नदी बेसिन में है, तो उसके लिए हरोहर बेसिन उत्तर आप ले सकते हैं और कोई दिक्कत नहीं है। राजगीर जो कभी मगध का सबसे प्राचीन राजधानी हुआ कर, किया करता था प्राचीन काल के अंदर, है ना। अगर हम बात करें उदयपुर wildlife_sanctuary जो गंडक बेसिन में बात हो गई, है ना, वाल्मीकि हो गई, और विक्रमशिला की अगर हम बात करें, जो हमने कहा था कि ये देखिए विक्रमशिला वाला पार्ट है जो भागलपुर के अंदर पड़ता है, और भागलपुर के अंदर पड़ता है तो निश्चित रूप से उसके लिए जो डॉल्फिन विक्रमशिला जो गंग, Gangetic dolphin wildlife_sanctuary है, जब गंगेटिक डॉल्फिन wildlife_sanctuary की बात करते हैं आप तो ऐसा लगता है कि हम उसके लिए गंगेटिक बेसिन उत्तर ले लेंगे, लेकिन होता क्या है कि बिहार के जो नदी बेसिन बांटे गए हैं उसमें से एक चंदन बेसिन है, तो चंदन, एक जो चंदन बेसिन है, चंदन बेसिन आप उसके लिए उत्तर ले सकते हैं विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन के लिए, है ना। तो ये चंदन बेसिन, तो आप इस तरह से देखेंगे तो wildlife_sanctuary आपका गंडक बेसिन, एक Bagmati basin, Chandan basin, Badua basin, Kiul basin, Harohar basin, Punpun basin, Karmanasa basin में तेरहों wildlife_sanctuary है ना समाहित हो जाता है। नहीं तो इससे दो फायदे हुए, एक तो आपका wildlife_sanctuary का एक पॉलिटिकल मैपिंग, ठीक है, देन फिजिकल मैपिंग, और इस मैपिंग के साथ आप उसका नदी बेसिन को भी मैप कर सकते हैं। और दो फायदे हुए, आपको बिहार का नदी बेसिन के बारे में भी जानकारी मिल गई, है ना, बिहार के wildlife_sanctuary के बारे में भी जानकारी मिल गई, और साथ ही केवल अलग-अलग नहीं, आपने आज के इस क्लास में wildlife_sanctuary और बिहार के wildlife_sanctuary और बिहार के नदी बेसिन का तुलनात्मक अध्ययन किया है। और निश्चित रूप से इस तरीके से अगर बिहार के wildlife_sanctuary को आपने मैपिंग कर लिया, प्रैक्टिस कर लिया, तो मैं समझता हूं कि बीपीएससी में क्वेश्चन चाहे कैसे हूं घुमा के पूछी ना छूटी, मतलब नहीं छूटेगा, ठीक है।
और आराम से इसको एंजॉय कीजिए, कितना मज़ा आएगा अगर इसके साथ आप ये आपने देख लिया कि कौन से ज़िले में है, उसके बाद नदी बेसिन के साथ, तो एक तरह से आप एंजॉय कीजिएगा इस मैपिंग को। तो हम समझते हैं कि आज के इस समझ के बाद जब आप इस मैपिंग को करेंगे तो निश्चित रूप से इस मैपिंग को काफ़ी इंजॉय करेंगे, है ना। और आज का ये क्लास जो आपने बिहार के wildlife sanctuary का अध्ययन, है ना, किस जिले में है, उसके साथ साथ आपने नदी बेसिन के साथ तुलनात्मक अध्ययन किया, यानी बिहार के wildlife sanctuary का, है ना, नदी बेसिन के साथ तुलनात्मक अध्ययन आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा, ठीक है। नमस्कार।